स्वास्थ्य मंत्री श्री टी एस सिंहदेव को आईसीआईसीआई बैंक ने आज 25 high flow nasal cannula machine सौंपे। स्वास्थ्य मंत्री से बैंक के अधिकारियों ने आज उनके सिविल लाइन स्थित निवास कार्यालय में मुलाकात कर ये मशीनें प्रदान की। श्री सिंहदेव ने कहा कि ये मशीनें प्रदेश के सभी छह शासकीय मेडिकल कॉलेजों में भेजी जाएंगी। उन्होंने इस मदद के लिए आईसीआईसीआई बैंक को धन्यवाद देते हुए कहा कि वैश्विक महामारी के संकट के समय बैंक ने सरकार और प्रदेश के लोगों की बहुत सहायता की है। यह कोरोना से पीड़ित लोगों के जीवन की रक्षा और मानवता की सेवा का समय है। ऐसे दौर में बैंक ने करीब साढ़े तीन करोड़ रुपए लागत के मेडिकल संसाधन उपलब्ध कराकर अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों का निर्वहन किया है। महासमुंद जिले के बागबाहरा वन परिक्षेत्र के अंतर्गत धर्मपुर के एक परिवार मनरेगा में काम करने जा रहा था कि अचानक के सामने हाथी को देख डर से भाग खड़ा हुआ। आपको बता दें कि महिला हाथी के चपेट में आ गई, जिसे दंतैल हाथी ने कुचल कर मार डाला। शासन प्रशासन हाथियों से हो रहे जान माल के नुकसान को रोक पाने में असफल साबित हो रही है। आपको बता दें कि एक माह में यह तीसरी घटना है। इससे पहले जिले के परसाडीह और पतेरापाली में इस माह हाथियों ने दो जानें ले चुकी हैं। इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर देश विदेश में आयोजित समारोह में छत्तीसगढ़ के हर्बल उत्पादों की धूम रहेगी। इन प्रतिष्ठित समारोह के प्रतिभागियों को गिफ्ट हैम्पर के रूप में राज्य में तैयार और डिजाइंड कोविड कवच भेंट किया जाएगा। इसे एक इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में हर्बल उत्पादों से डिजाइंड किया गया है। इस खास गिफ्ट हैम्पर को मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज अपने निवास कार्यालय में लॉन्च किया। करवता छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री स्वर्गीय श्री अजीत जोगी की प्रथम पुण्यतिथि को जिले भर में जनता कांग्रेसियों ने श्रद्धांजलि और श्रद्धा सुमन अर्पित किया। बता दें कि जोगी जी के कार्यकर्ताओं ने उनकी प्रथम पुण्यतिथि पर कई जरूरतमंदों को फल फूल व कई जगह राशन सामग्री भी बांटे। पूर्व विधानसभा क्षेत्र ग्राम वीरेंद्र नगर में भी कार्यकर्ताओं ने बड़ी संख्या में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए कैंडल जलाकर पुण्यतिथि में शामिल हुए। घर में सो रही सत्तर साल की दादी की शराबी पोते ने नृशंस हत्या कर दी। जी हाँ, आपको बता दें, लाठी डंडे से पीट पीट कर दादी की पोते ने हत्या कर दी। हत्या 28 मई की देर रात की है। शराबी पोते जगन्नाथ प्रसाद निराला ने इस वारदात को अंजाम दिया। आपको बता दें कि आरोपी पोता मौके से फरार है। आज आसपास के गांव में पुलिस उसकी खोज में लगी हुई है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सात वर्ष कार्यकाल पूर्ण होने के अवसर पर रक्तदान का आयोजन किया गया। जिले के भाजयुमो युवाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। जिले में दस मंडलों से भाजयुमो के युवा पहुंचे जिला अस्पताल। लगभग सौ युवाओं का रक्तदान को लेकर पंजीयन हुआ, जिससे 20 युवाओं का रक्त कलेक्ट किया गया। बताया गया कि जिला अस्पताल के ब्लड बैंक में अधिक मात्रा में ब्लड रखने की सुविधा नहीं है। वहीं ब्लड बैंक प्रभारी ने अन्य युवाओं को आवश्यकता पड़ने पर रक्तदान करने की आग्रह की है। देश में बढ़ रही महंगाई को लेकर झांसी में कांग्रेस द्वारा सांकेतिक विरोध प्रदर्शन किया गया। जी हां, आपको बता दें कि जिसमें कांग्रेसियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और प्रदर्शन कर महंगाई के खिलाफ अपना रोष प्रकट किया। औद्योगिक विकास मंत्री श्री सतीश महाना की अध्यक्षता में सर्किट हाउस के सभागार में विकास कार्यों की समीक्षा बैठक हुई, जिसमें जनपद में यातायात व्यवस्था को सुगम बनाने के लिए रिंग रोड निर्माणाधीन सेतु के कार्य की समीक्षा हुई। जनपद में चकेरी एयरपोर्ट के विस्तार के कार्य व मेगा लेदर क्लस्टर आदि विकास कार्यों की समीक्षा बैठक की जा रही है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष ने ऑटो एम्बुलेंस का उद्घाटन किया है। जी हां, बता दें कि समाजवादी पार्टी के महानगर अध्यक्ष राहुल चौधरी ने आज समाजवादी ऑटो एम्बुलेंस को पार्टी का झंडा दिखाकर रवाना किया। यह सेवा कविनगर, शास्त्री नगर, गोविंदपुरम, संजय नगर, मिसलगढ़ी आदि क्षेत्रों के कोरोना मरीजों के लिए निःशुल्क सेवा प्रदान करेगी। पुलिसकर्मी के द्वारा एक और बर्बरता देखने को मिली है। जी हाँ, आपको बता दें कि पुलिसकर्मी ने फल वालों पर ही लाठियां बरसा दी हैं। जी हाँ, खबर मथुरा की है, जहां पुलिसकर्मी कई दिन से फल वालों के पीछे पड़े हुए हैं और आज उसके आ, उनके द्वारा इस बड़ी घटना को अंजाम दिया गया। फल विक्रेताओं ने अपने शरीर पर लगी हुई चोटों के निशान दिखाए हैं, जो उन्हों उनका कहना है कि पुलिस ने उनके ऊपर लाठी डंडे बरसाए।